अयोध्या पहुंचा लाखों भालुओं का झुंड, जामवंत को देख चौंकी दुनिया। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में प्रभु श्री राम का भव्य मंदिर राम मंदिर का निर्माण कार्य इस समय जोरों शोरों पर चल रहा है। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर लोगों में बहुत उत्साह देखने को मिल रहा है। राम मंदिर में भगवान श्री राम को विराजमान करने के लिए 22 जनवरी 2024 का दिन चुना गया है। जैसे जैसे राम मंदिर के उद्घाटन की तारीख नजदीक आ रही है, वैसे वैसे अयोध्या में चमत्कार बढ़ते ही जा रहे हैं। मैंने इससे पहले वीडियो में बताया था कि जटायु अपनी सेना के साथ अयोध्या पहुंच गए हैं। अब इस वीडियो में एक और ऐसा ही आश्चर्यजनक चमत्कार मैं आपको बताने वाली हूं, जिसे सुनने के बाद आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। दोस्तों, कई लाखों साल पहले जीवित जामवंत जी की सेना भी भगवान श्री राम के दर्शन करने के लिए अयोध्या पहुंच चुकी है। आपको ये जानकर बड़ा आश्चर्य होगा या फिर आप कहेंगे कि ये कैसे हो सकता है, लेकिन दोस्तों ये कहानी बिल्कुल सत्य है। अयोध्या में 22 जनवरी के महोत्सव को देखने के लिए जामवंत की सेना भी पहुंच चुकी है। सतयुग में ब्रह्मदेव के अश्रुओं से पैदा हुए थे जामवंत जी। जामवंत बहुत ही महाशक्तिशाली, बड़े बलवान थे। उन्होंने सात अवतारों की सेवा की और ये सात अवतार जो श्री हरि विष्णु के हुए थे, उनको अपने नेत्रों से देखा। सोचिए कितने विद्वान, कितने बड़े बलवान, कितने बड़े शक्तिशाली वीर थे जामवंत जी। भगवान श्री राम का जब जन्म हुआ तो जामवंत जी ने उनकी सेवा की थी। जामवंत जी भगवान श्री राम के लीगल एडवाइजर के रूप में जाने जाते हैं। जामवंत की मृत्यु का विवरण कहीं नहीं मिलता। किसी भी पुराण में, किसी भी ग्रंथ में, किसी भी रामायण में ये नहीं लिखा गया कि जामवंत जी की मृत्यु हो गई थी। वो स्वयं तपस्या के लिए चले गए थे और अनंत काल तक हिमालय के क्षेत्र में तपस्या कर रहे हैं। और वही समय अब नज़दीक आ गया है, क्योंकि जब भगवान श्री राम का जन्म अयोध्या में हुआ तब देवता अयोध्या में आए थे, लेकिन अब वही उत्सव, क्योंकि भगवान श्री राम अपने मंदिर में विराजमान होंगे, वो समय 22 जनवरी दोस्तों ज़्यादा दूर नहीं है, वो समय अब नज़दीक आ चुका है। उस दिन भगवान श्री राम अपने मंदिर में विराजमान होंगे तो अपने प्रभु के दर्शनार्थ करेंगे। तो दोस्तों आपको बता दें कि भालू की एक टुकड़ी भी अयोध्या पहुंच चुकी है। बहुत से पत्रकारों ने दिखाया है कि अयोध्या के आसपास भालू का एक विशाल समूह देखा गया है। बंदरों की बात करें तो वानर तो आपने सुना ही है कि अयोध्या में पहले से ही थे। हनुमानगढ़ी नामक एक मंदिर है, उस मंदिर के आसपास हजारों की संख्या में वानर देखे जा सकते हैं। वानरों की कई जातियां हैं जो हनुमान जी की श्रेणी के वानर हैं। वो इस समय चित्रकूट से अयोध्या पहुंच गए हैं। अब भगवान श्री राम अपने गर्भगृह में स्थापित मंदिर में विराजमान होंगे। अयोध्या में पूरे तरीके से महोत्सव मनाया जाएगा। तो वहीं अगर आपको भी अयोध्या जाने का मौका मिले तो आप ज़रूर जाएं और भगवान श्री राम के दर्शन करें, भगवान हनुमान के दर्शन करें, उनका आशीर्वाद पाएं ताकि आपका जीवन धन्य हो सके, आपकी मनोकामनाएं पूरी हो सके। तो इसी के साथ प्रिय दर्शकों, अगर आप भी सच्चे सनातनी हैं, आप भी श्री राम के भक्त हैं, भगवान श्री हनुमान के भक्त हैं, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें जय श्री राम, जय बजरंग बली। इसी के साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इसी तरह की वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।